दोस्तों, आप तो जानते ही हैं हम सब कौन सा दौर से गुजर रहे हैं। ये लड़ाई हम सब की है, इसे हम सबको मिल के जीतना है। इसलिए घर पे रहिए, मास्क पहनिए, ज़रूरत पड़ने पर ही घर से निकलिए। Stay safe, be healthy. चलिए दोस्तों, चालू करते हैं आपका हमारा फेवरेट ईवी ऑटो न्यूज़। आज हम बात करने वाले हैं जापानीज जायंट कंपनी होंडा के बारे में। होंडा ने अनाउंस किया है कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग प्लान ग्लोबली उनका इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स के लिए। The Japanese company Honda ने रिवील किया उनका आने वाला फोर टू व्हीलर्स दो हज़ार चौबीस तक, जो इको फ्रेंडली मॉडल होने वाला है, जिसमें से दो इलेक्ट्रिक स्कूटर एंड दो इलेक्ट्रिक बाइक है। उनमें से तीन E V S position personal use के लिए होगा, जिसका परफॉर्मेंस एक सौ पच्चीस सीसी पेट्रोल बाइक जैसा होगा। और लास्ट वन ई बाइक को कंपनी ने फन सेगमेंट में रखा है। दोस्तों, इस बाइक में company high performance tuning graphic के साथ फुल्ली फेयर्ड सुपर बाइक बनाने वाला है। होंडा इसमें से एक बाइक में ऑलरेडी काम करने लगा है, जो C B one twenty five S electric bike होने वाला है, जो बहुत जल्द ग्लोबली लॉन्च होगा, कंपनी ने अनाउंस किया है। इंडिया में ईवी बहुत फास्ट ग्रोथ कर रहा है। होंडा के कॉम्पिटिटर कंपनी का ईवी ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल है, इसलिए होंडा बहुत जल्द उनका ईवी टू व्हीलर्स लॉन्च करेगा दो हज़ार तेईस से पहले। होंडा ये चार ईवीज में से सबसे पहले एक स्कूटर लॉन्च करेगा, जो कंप्लीट करेगा Ather four fifty X, Bajaj Chetak, T V S iQube and upcoming Ola scooter से। ये स्कूटर में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं प्रीमियम लुक के साथ बहुत सारा प्रीमियम फीचर्स देगा सेम प्राइस रेंज में। ऐसे तो दोस्तों होंडा कह रहा है जो ये चार ईवीज को दो हज़ार चौबीस तक लॉन्च करेगा, बट बढ़ते हुए कंपटीटर को देख के मुझे लगता है होंडा दो हज़ार बाईस से पहले ये चार ईवीज में से दो को तो लॉन्च कर ही देगा, जिसका एक्सपेक्टेड प्राइस एक लाख से शुरू होगा। दोस्तों, इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए। ऐसे और भी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।